राहुल गांधी का फटा कुर्ता तो याद होगा आपको कैसे चुनाव में वोट पाने के लिए नोडबंधी के मुद्दे पर बीजेपी सरकार को घेर रहे थे और अपना फटा कुर्ता दिखा कर सहानुभूती पाने की कोशिश कर रहे थे लेकिन राहुल के इस फटे हुए कुर्ते पर सबसे अच्छा जवाब दिया बीजेपी के सांसत हुकुम देव नरायन सिंग ने अंत में इतना ही कुँगा नोडबंधी की चर्चा बहुत किये किसान की बात बहुत किये कल भी भर दिन चर्चा किये आज भी उतने बात इन्वोट बंदी है कि हरी किर्तन है आपका जो जब जब संकट आए तो भगवान का किर्तन करो ढोल बजाओ इसलिए जब से सुन रहा हूं कितने जिन से एक बार राम जिला के मैदान में वो अन्ना हजारे जी ने अरे कोई नेता है दुनिया भर में ढोल पिठने बाला उसका मैं नाम नहीं लूगा वो उसमें किर्तन करता था अर सबेले से साम तक ढपट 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 ढोल बजावे लो टंगा अगे तो हम लोग पार्लियामिंट बे स्काल किसान को गरीब को मजदूर को किसान को गरीब को मजदूर को हम तो किसान है 2,000 रुपईया हमारे बिहारों उत्तर प्रदेश में 2,000 रुपईया महिना से जादे नगदी किसी किसान के घर का नहीं है चाबल अपना, दाल अपनी, गेहूं अपना, सब्जी अपनी, दूध अपना, दही अपना तरह बचा के 4,000, 2,000, 5,000 रुपया घर में रखे थे एक दिन में बदल के ले आए और चैन तीन महिना चार महिना तक घर में छो महिना तक खर्चा चलाए कलेजा फटता है उनका जो फटता है उनका जो फटता है उनका जो फटता होटल में जाते थे राजा रानी रहते थे उस सूट का किराया एक दिन का एक लाख जेर लाख एक होटल में मैं गया तो कहा यहां एक सूट है उसका पांच लाख एक रात का किराया है मैंने कहा चल भहिया थोड़ा दिखा द भगवान भी डर जाएंगे इसलिए उस जोपरी में रहने वाली की बात करिए आप उनकी बात करते हैं जो पैसा खरसते नहीं है पैसा को फूकते हैं आप उनकी बात करते हैं जो पैसा खर्च नहीं करते हैं पैसा को उड़ाते हैं पैसे को लुटाते हैं एक बार इसी सदन मे में चर्चा हुई, इतने पैसे उतने पैसे, चर्चा में आई, एक मेरे साथ ही, संजोग से मैं नम नहीं कूँगा, वो बरे हैं, एक दिन उनके पास गए तो वो बोथल निकाल के पीने लगे, हमने कहा कुन सर्वत है, तो उने का बिलाईती है, विदेशी, हमका विदेश में सर्वत बनता है, इसकी कितनी कीमत है, तो पैतालीस हजार, मैं दिमाग में जोडने लगा, आपने बापी पैतालीस हजार का सर्वत तो जीवन में हम पी पाएंगे, यह बोतल, तो आपको उनकी चिंता है, जो पैतालीस हजार के बोतल का सर्वत पीते हैं, उनका क्या होगा, रे उनका क्या होगा बहुत मौज उड़ाए हो बहुत मस्ती किये हो देश का ख़जाना लुटे हो लुटबाए हो बाट करके खाए हो नरिंद्र मोदी आएगा आएसा तौला लगाएगा कि सब का दिवाला निकल जाएगा गाव गड़ी किसान में दो खुसाहाल और अमीर बन जाएगा उसके बेटे के चेरे पर लाली आएगी उनके घर में खुसाली आएगी इसलिए हम उन्यता नहीं है जो नाटक करते हैं सिनेमा में एक हिरो याता है हल चलाता है कंधे पर जुआ रखता है एक तरह बैल को जोता है अब फटे कपड़े फार के जिश अच्छे कपड़े को फार के लैला मजनु का खेल करता है उसी तरह राजनीती में लैला मजनु का खेल है फटा कपड़ा लेकर में पर लुग दिखाते मेरा फटा है अरे फटा है लेकिन वो क्या दिखा रहा हूँ बोलो ने बचपन में क्या फटा था हम तो बचपन में फटे कपने पहने थे हम जिस समय थे उस समय ये जीन्स फिन्स ये पैंट पतलू नहीं था हम तो जो अंडर पैंट भेंट पहनते थे अब बोरे की टाच पर पेशते थे गाह में बटके बासी भात खाते थे जनम लेते हो राजा घर में फलते हो रानी के महले में जाते हो कहीं विदेश में परके आती हो कहीं से कहीं और किसी के बारे में अब नाटक करते हो इसलिए आप से आप इस बात को समझे सभापती महोद है मैं इस देश के उन लोगों को समझाना चाहता हूँ कि जो आदमी अपने नाटक्चे द्वारा अपने भरंपैल आते हैं या हिंदुस्तान के गाउं गरीब किसान पिछलों को ठगना चाहते हैं अब गाउं गरीब किस अब कुछ को देखता है और एक एक नियता की जनम से लेके मरन तक की कहानी निकाल के पढ़ लेता है गोगुल के मारफ़त से इसलिए हम किसी को धोखा नहीं दे सकते NMF News के रिपोर्ट